बस मैं अभी सुबह उठा था दोस्तों और मैं क्या देख रहा हूँ, एक से एक marvel ट्रेलर हम लोग को दिखाई दे रहे हैं। यहाँ पे डिज्नी प्लस का ट्रेलर दिखा दिया, उसके बाद केविन फैगी ने phase 5 की ऑफिशियल अनाउंसमेंट कर दी। अरे यार मज़ा आ गया। और यहाँ पे फाइनली दोस्तों गार्डियंस ऑफ द गैलेक्सी 3 भी आ गई है। तो यहाँ पे दोस्तों हम लोग सब कुछ डिस्कस करेंगे। और दोस्तों एक बात और, मेरे पास phase 5 से रिलेटेड इतने कंटेंट है कि सिर्फ एक वीडियो से काम नहीं होने वाला, इसलिए बाकी वीडियोस भी आ रहे हैं। लेकिन दोस्तों सिर्फ आज के इस वीडियो में हम लोग ये जानेंगे कि phase 5 में क्या होने वाला है और एक सरप्राइज के बारे में भी डिस्कस करेंगे जो कि केविन फैगी ने ऑफिशियली रिवील किया। तो दोस्तों कंप्लीट वीडियो को स्टार्ट करने से पहले आप लोग कर दीजिए वीडियो को लाइक और कमेंट करके बताइए कि आपकी phase 5 की फेवरेट मूवी कौन सी होगी। साथ ही साथ जो लोग मेरे चैनल पर नए आए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके हमारी ComicBook Talks फैमिली का हिस्सा बन जाइए। तो दोस्तों शुरुआत करते हैं हम लोग कैप्टन marvel 2 से। यहाँ पर दोस्तों ये तो कंफर्म मूवी थी, लेकिन यहाँ पे एक चीज़ और हो गई कि इनके साथ दो कैरेक्टर्स और आ रहे हैं जो कि अलग टीवी सीरीज से बिलोंग करते हैं। सबसे पहले कैरेक्टर्स की बात करते हैं वो है मोनिका, जो कि हम लोग को दिखाई देगी wanda vision टीवी सीरीज में। और आप लोग को तो पता होगा ना कि अभी हाल ही में wanda vision का सेकंड ट्रेलर आया है जिसमें हम लोग मोनिका को भी देख सकते हैं। उसके बाद दोस्तों एक और कैरेक्टर जो कि कैप्टन marvel के खुद फैन है जिसका नाम है मिस marvel, वो भी अपना रोल रिप्राइज कर रही है कैप्टन marvel 2 मूवी में। यानी दोस्तों ये मूवी भी काफ़ी ज़्यादा ऑसम होने वाली है। इन सब के अलावा दोस्तों एक अगली मूवी की बात करें जो कि एंट मैन 3। यहाँ पर दोस्तों finally Kang the Conqueror confirm हो गया है और कैसी लैंग भी आ रही है, यानी कैसी लैंग का काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट रोल होने वाला है। और दोस्तों अगर हम लोग टाइटल की बात करें तो इसका नाम है Ant Man and the Wasp Quantumania. यानी दोस्तों क्वांटम रिल्म का एक बहुत इंपॉर्टेंट रोल होने वाला है और यही वो तरीका होगा जिससे कैंग द कॉन्करर वापस आ सकता है। वापस इन द सेंस वो किसी और रील में होगा लेकिन वो marvel सिनेमैटिक यूनिवर्स में हम लोग को दिखाई देगा। अब यहाँ पे हैंक पिम ने ऑलरेडी रिवील किया था कि क्वांटम रिल्म का आगे जाके भी बहुत इंपॉर्टेंट रोल होने वाला है। हम लोग को लगा था कि क्वांटम रिल्म से सिर्फ टाइम ट्रैवल हो सकता है, लेकिन नहीं दोस्तों, इंटर डायमेंशन टेबल भी होगा। तो Kang the Conqueror main earth में आके कॉन्कर करने की कोशिश करेगा। अब यहाँ पर दोस्तों और कितने कैरेक्टर्स आ रहे हैं। यहाँ पर दोस्तों हम लोग को हैंक पिम दिखाई देंगे, जेनेट वास्प भी दिखाई देंगे और हो सकता है घोस्ट का भी अपीयरेंस हो। फिर दोस्तों हम लोग एंट मैन 2 में देखे थे कि वो लोग कुछ क्वांटम पार्टिकल लाने वाले थे क्वांटम रिम से ताकि वो घोस्ट की हालत को ठीक कर सके। अब वो ऐसा कर नहीं पाए क्योंकि थैनोस ने स्नैप कर दिया था और सिर्फ बचा स्कॉट लैंग। यानी दोस्तों जब वो लोग सब रिवाइव हो गए तो अपना बाकी का प्रोसेस ज़रूर कंटिन्यू करने की कोशिश करेंगे। तो ये जब होगा तो घोस्ट भी उनकी हो सकता है हेल्प करे। उसके बाद दोस्तों अगली मूवी की बात करते हैं जो कि हो सकता है एंट मैन 3 से कनेक्टेड हो, जो कि हो फैंटास्टिक फोर। इनको डायरेक्ट कर रहा है जॉन वॉट्स। और यहाँ पर दोस्तों हल्का सा टीजर भी दिखाया गया कि फैंटास्टिक फोर का लोगो कैसे फॉर्म हो रहा है और ये मूवी भी काफ़ी ज़्यादा ऑसम होने वाली है। हम लोग फैंटास्टिक फोर का कब से वेट करते हैं और हम लोग को लगा था कि एवेंजर्स इन्फिनिटी वॉर से पहले भी हो सकता है फैंटास्टिक फोर इंट्रोड्यूस हो जाए, लेकिन दोस्तों अगर एक जीनियस चला गया है तो दूसरा जीनियस आ रहा है जिसका नाम है रीड रिचर्ड्स। वो दोस्तों ऐसी टेक्नोलॉजी बना सकता है जिससे वो गैलेक्टस को भी एंड कर सके। जी हाँ दोस्तों, थॉर के अलावा रीड रिचर्ड्स एक ऐसा कैरेक्टर है जो कि गैलेक्टस को एंड करने की ताकत रखता है सिर्फ अपने दिमाग के बलबूते। यहाँ पे दोस्तों लेकिन ये देखना पड़ेगा कि इनकी स्टोरी कैसे दिखाई जाएगी, क्या कंप्लीटली ओरिजिन दिखाई जाएगा। क्योंकि दोस्तों अगर हम लोग बात करें फैंटास्टिक फोर के ओरिजिन स्टोरी की तो हम लोग ने मूवीज में दो बार देखा है, तो यहाँ पे हो सकता है तीसरी बार Marvel सिनेमैटिक यूनिवर्स में किसी और तरीके से इन लोग का इंट्रोडक्शन हो। फॉर एग्जाम्पल अगर हम लोग बात करें स्पाइडरमैन 3 की तो यहाँ पे हम लोग बात करें टॉम मैगवायर स्पाइडरमैन यूनिवर्स की, फिर बात करें हम लोग एंड्रू गारफील्ड स्पाइडरमैन, तो इन लोग की भी ओरिजिन स्टोरी दिखाई गई थी। लेकिन अगर हम लोग बात करें टॉम हॉलैंड की तो उसकी ओरिजिन स्टोरी नहीं दिखाई गई थी, यहाँ तक कि अंकल बेन को भी नहीं दिखाया गया था। तो सेम केस हो सकता है फैंटास्टिक फोर के साथ हो। यहाँ पर दोस्तों दिखाया जा सकता है कि फैंटास्टिक फोर के पास ऑलरेडी एक पावर है, लेकिन इतने समय तक वो कहीं गायब थे, जैसे कि कोई क्वांटम रील में। दोस्तों हो सकता है उन्हीं के साथ जेनेट वास भी थी, लेकिन वो सब कुछ बताने वाली थी, लेकिन वो स्नैप का शिकार हो गई थी। और उसके बाद हम लोग ने एवेंजर्स एंड गेम में भी सबको साथ में देखा था, लेकिन आगे का प्लान डिस्कस नहीं हो पाया। तो ये सब रिवील होगा एंटमैन 3 मूवी में। और मेरे हिसाब से दोस्तों एंटमैन 3 और फैंटास्टिक फोर एक दूसरे से कनेक्टेड रहेगी, क्योंकि इनके विलन्स ऑलमोस्ट कॉमन है, जिसका नाम है कैंग द कॉन्करर। अब देखना यह है कि आगे जाके ये कैसे इंट्रोड्यूस होता है। इन सब के अलावा दोस्तों एक और मूवी है जो कि ऑडियंस की फेवरेट है थॉर लव एंड थंडर के बाद, जो कि है Guardians of the Galaxy holiday special. यहाँ दोस्तों ना वॉल्यूम 1 है ना वॉल्यूम 2 है, सीधे एक नया टाइटल है। अब यहाँ पे एक चीज़ तो कंफर्म है कि ये मूवी वही डायरेक्ट कर रहे हैं जो कि पहली दो पार्ट डायरेक्ट किए थे, जिनका नाम है जेम्स गन। दोस्तों अभी तक इस मूवी में ये कंफर्म नहीं हुआ कि क्रिस हेम्सवर्थ थॉर के रूप में अपना रोल रिप्राइज करेंगे कि नहीं, क्योंकि दोस्तों अगर हम लोग बात करें थॉर लव एंड थंडर मूवी की तो यहाँ पे दो कैरेक्टर्स ऑलरेडी आ रहे हैं इनकी मूवी में, जैसे कि ग्रूट, बाद दोस्तों स्टार लॉर्ड। वैसे अगर हम लोग थॉर लव एंड थंडर की बात कर ही रहे हैं तो यहाँ पे एक अपडेट दे देते हैं जो कि ऑलमोस्ट कंफर्म हो गया, कि ये रिवील करता है दोस्तों कि Christian Bale Thor love and thunder movie का पार्ट है और वो रोल प्ले कर रहे हैं गॉर द गॉड बुचर का। जी हाँ दोस्तों, यानी दो चीज़ कंफर्म हो जाती है कि क्रिश्चियन बेल भी आ रहे हैं और गॉर द गॉड बुचर जिसके पास होगी ऑल ब्लैक नेक्रोसॉर्ड जो कि थॉर को ख़त्म करना चाहता है, वो भी इस मूवी में होगा। यानी दोस्तों फैन थ्योरी सच साबित होने वाली है और यहाँ पे बहुत सारी चीज़ हम लोग को देखने को मिलेगी। और फाइनली ये देखने में मज़ा आएगा कि थॉर कैसे एंड करता है सुपर विलन का और नेक्रोसॉर्ड जब उसके पास आ जाएगी तो कितना ज़्यादा पावरफुल हो जाएगा। तो इसी के साथ चलिए हम लोग बात कर लेते हैं डिज्नी प्लस की कुछ टीवी सीरीज की। सबसे पहले बात करते हैं फैन फेवरेट आयरन हार्ट की। यहाँ पे दोस्तों ये रिवील हुआ है कि रीरी विलियम्स अगला एडवांस आयरन मैन आर्मर बनाएगी। लेकिन दोस्तों इसी के साथ एक और क्वेश्चन आता है, फिर हार्ली का क्या होगा, क्यों वो एवेंजर्स एंड गेम के फाइनल सीन में दिखाई दिया था, क्या वो आयरन हार्ट की टीवी सीरीज में रीरी विलियम्स के साथ होगा, ये तो आने वाला वक्त बताएगा। लेकिन दोस्तों एक चीज़ तो कंफर्म हो गई, यहाँ पे शूरी आयरन हार्ट का मेंटल नहीं लगी, क्योंकि बहुत से लोग को लग रहा था कि शूरी भी एक टेक जीनियस है तो हो सकता है वो आयरन मैन के जाने के बाद आयरन मैन की टेक्नोलॉजी संभाले। लेकिन जब से ब्लैक पैंथर 2 के साथ ये सब हुआ है तब से हम लोग को लग रहा है कि शूरी अभी वकांडा में रह के अपने किंगडम को संभालेगी और ब्लैक पैंथर का मेंटल को और ज़्यादा अच्छा करेगी। इन सब के अलावा दोस्तों एक और टीवी सीरीज है जो कि काफ़ी ज़्यादा एक्साइटिंग, इसमें फैंस को लगा नहीं था कि ये भी टीवी सीरीज आएगी, जिसका नाम है I am Groot. अब यहाँ पे अगर हम लोग डिस्क्रिप्शन की बात करें तो इसमें लिटिल ग्रूट की बात हो रही है, यानी दोस्तों ये कब का सीन दिखाया जाएगा। अब यहाँ पे जब ग्रूट आएगा तो क्या रॉकेट इसके साथ होगा और ये कौन सी स्टोरी लाइन फॉलो करेगी, अभी फैंस को इसके बारे में कुछ नहीं पता। लेकिन दोस्तों ये सब तब रिवील होगा जब हम लोग इसका ट्रेलर देखेंगे और हम लोग को इसका कॉन्सेप्ट समझ में आएगा। इसके अलावा दोस्तों एक और टीवी सीरीज आ रही है जिसका नाम है सीक्रेट इन्वेजन। इसमें दो कैरेक्टर मेन होंगे, एक तो निक फ्यूरी, दूसरा टेलोस। दोस्तों अगर हम लोग टाइटल को ध्यान से समझेंगे तो इसमें एवेंजर्स सीक्रेट इन्वेजन नहीं लिखा है, यानी दोस्तों इसमें निक फ्यूरी का इंपॉर्टेंट रोल ज़्यादा होगा और यहाँ पे हो सकता है कैप्टन marvel टीवी सीरीज के एंड में है। और यहाँ पे लोग टीवी सीरीज इसलिए बना रहे हैं क्योंकि सीक्रेट इन्वेजन इतनी कॉम्प्लेक्स चीज़ है किसी एक बार में मूवी में समझाना हो सकता है इम्पॉसिबल हो। और यहाँ पे दिखाना पड़ेगा कि टेलोस अगर विलन है तो कब से ऐसा काम कर रहा है, या फिर टेलोस के अगेंस्ट कोई और स्क्रल आ गया है जो कि सब काम अर्थ पर कर रहा है और टेलोस और निक फ्यूरी मिलके उसको रोकने की कोशिश कर रहे हैं। ये काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग सिनेरियो होगा, क्योंकि दोस्तों अगर हम लोग बात करें कैप्टन marvel 2 की तो इनमें स्क्रल्स को अच्छा दिखाया गया था, लेकिन अचानक हम लोग सीक्रेट इन्वेजन की टीवी सीरीज देखेंगे तो ऑडियंस क्या समझेगी। तो यहाँ पे हो सकता है कुछ अच्छे स्क्रल्स भी हों और कुछ खराब स्क्रल्स भी हो और कुछ ऐसे स्क्रल्स हो कि अपीयरेंस के साथ पावर्स को भी कॉपी कर सकते हैं, उनका नाम है सुपर स्क्रल्स। अगर दोस्तों सुपर स्क्रल्स का इन्वॉल्वमेंट होता है इस टीवी सीरीज में तो ऑडियंस को काफी ज्यादा मजा आएगा, क्योंकि ऑडियंस को ये देखने को मिलेगा कि स्क्रल्स कौन से सुपर हीरो की सुपर पावर कॉपी कर रहे हैं और यहाँ पे क्या उनके पास थॉर आता है तो लोग थॉर की पावर्स को कॉपी करते हैं तो वो लोग वर्दी हो जाएंगे। ये सारा कॉन्सेप्ट काफी ज्यादा इंटरेस्टिंग है जो कि ऑडियंस देखना चाहेगी। तो अगली टीवी सीरीज की बात करें तो उसका नाम है आर्मर वॉर्स। यहाँ पे दोस्तों वॉर मशीन को फाइनली एक जस्टिस मिला है, उसकी खुद की टीवी सीरीज आ रही है और यहाँ पे दिखाया जाएगा कि क्या हो अगर टोनी स्टार्क की टेक्नोलॉजी किसी गलत हाथों में चली जाए। तो दोस्तों ये थी एक अमेजिंग अपडेट जो कि रिलेटेड टू marvel phase 5 के ऑफिशियल स्लेट रिवील से। I hope आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। वैसे आपकी क्या व्यूज इस पर्टिकुलर टॉपिक पे, अपने व्यूज जरूर कमेंट कीजिए। और दोस्तों अगर आप ऐसी यूनिक सुपर हीरो कंटेंट एंजॉय करना चाहते हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके हमारी सुपर हीरो फैमिली का हिस्सा बन जाइएगा। Thank you for watching.